वेल्कम फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम जी पैट स्कॉलास्शिप के उपर बात करेंगे जो फर्मसी परड़ा है उसके लिए ये स्कॉलास्शिप दिया जाता है अभी देखिए जी पैट स्कॉलास्शिप क्या है कौन एलिजीबिल है इसके उपर बात करेंगे पहले जान लेते हैं जी पैट एग्जम जो होता है उसका इवोलुशन कैसे हुआ 1988 से 2009 तक गेट एग्जम के नाम पे जाना जाता था और वो आई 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 टी कॉंडक्ट करता था 2010 से 2012 MS University बारोदा वो कॉंडक्ट करता था 2013 से 2018 जो जी पैट एग्जम है वो AICT कॉंडक्ट करता था अभी 2019 से NTA National Testing Agency वो कर रहा है जी पैट एग्जम क्या है जी पैट मतलब graduate pharmacy aptitude test एक national level exam है जो B firm course करने के बाद M firm में admission लेना चाता है उसके लिए एग्जम लिया जाता था 3 years का test computer based test होता था और इसका score के उपर depend करके scholarship मिलता था अभी देखिए जी पैट स्कोलाशीव जो है वो 2 years course master degree के लिए दिया जाता है हर महिना 12,400 इंडियान डूपी में मिलता है और A scholarship जो देता था AICT लेकिन अभी ऐसे बहुत rumor आ रहा है कि AICT A scholarship नहीं देगा 2023 year से मतलब 10 year से एक ऐसा attachment भी बहुत सारा जगा पे देख रहा हूं मैं जो एक साहत एक student को दिया गया था जो मतलब 2023 से scholarship AICT नहीं देगा लेकिन जो student अल्डेडी admission लिया गया लेके पढ़ा है उसको दिया जाएगा यह एक attachment मिला लेकिन यह authenticate है के नहीं है यह अभी पता नहीं वह भी हम इस वीडियो में देखेंगे क्या AICT में ऐसे कुछ circular है so AICT का इस help line number है technical queries के लिए एक number and scheme related queries के लिए 011-2958-1119 and email id pg scholarship at the rate aicte-india.org so यहाँ पे phone करके और email भेज के भी अगर आप जानना चाहते हैं तो जान सकते हैं ICT website में जब मैंने enter किया so देखा 2022 का notification है college के लिए and student के लिए भी ठीक है लेकिन 2023 का कोई ऐसा circular नहीं है तो अभी live देखेंगे देखिए Google Chrome enter किया date देखिए 29th June 2023 टाइम अभी है त्री बचकर 56 minutes so अभी देखिए यहां पर क्या-क्या है PG scholarship gate और GPAT में उपर क्या-क्या यहां पर notification नहीं देखिए only gate अभी GPAT qualified candidates are eligible for gate और GPAT scholarship candidates admitted for part-time courses are not eligible for GPAT scholarship और भी भोथ सरा है लेकिन यहां पर search option भी है यहां पर अगर देखिए GPAT scholarship करके अगर type किया जाए तो इसके उपर कोई notification नहीं है ठीक है अब देखिए सर्च किया हूं अभी open हो रहा है क्या open हो रहा है PG scholarship for class एसे करके है PG scholarship for G भी देखिए यहां पर क्लिक किया तो यहां देखिए वह जो दिखाया वह भी आया वही आ रहा है कोई ऐसे करके circular नहीं है जो scholarship देखा के नहीं आया ऐसे करके था वह authenticate है क्या नहीं है पता नहीं यहां पर ऐसे कोई notification नहीं है अगर आपके पास कोई जानकारी है तो प्लीज comment in the comment box thanks for your valuable time thank you क्षच्ट क्षब अबर प्लीज झा क्षब सब्सक्ट